हेलो गाइस नमस्कार। मेरा नाम है पवन चंद्रा और आप सभी का स्वागत है मिस्टर SUNLIGHT चैनल पर। आ, दोस्तों एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ के साथ आ रखा हूँ और पॉजिटिव न्यूज़ क्या है, अच्छी न्यूज़ है कि रिसर्चर्स जो हैं, जो रिसर्च करते हैं IIT GUWAHATI के अंदर, उन्होंने एक नया मेथड फाउंड किया है, यानी कि नया मेथड ईजाद किया है, नया नया तरीका, जिससे कि ALZIMER डिजीज़ के जो पेशेंट्स हैं उन्हें ट्रीट किया जा सकता है और कहीं ना कहीं जो तकलीफ़ें थी ALZIMER डिजीज़ को लेकर के उनको रोका जा सकता है एक सर्टन लेवल तक। देखिए, ALZIMER डिजीज़ को पूरी तरीके से ठीक तो नहीं किया जा सकता क्योंकि वो ब्रेन से रिलेटेड है, तो उसको एक तरीके से आप मान लीजिए कि उसको रोका जा सकता है एक जगह पर एक सर्टन लेवल तक। और 10 साल के लिए इन्होंने इस बार कुछ ऐसी कामयाबी हासिल की है। 5 साल लग गए दोस्तों। खास बात यह है कि 5 साल की रिसर्च लगी है इसके पीछे, तो it is a good thing. और आगे डिस्कस करता हूँ, और आपको तो पता ही है मैं बिल्कुल डिटेल एनालिसिस लेके आता हूँ, आपको पूरा समझाता हूँ। और पहले अभी हम समझेंगे कि ALZIMER डिजीज़ होता क्या है, और दूसरे में हम समझेंगे कि क्या किया है IIT GUWAHATI ने और पहले क्या होता था ALZIMER डिजीज़ के ट्रीटमेंट को लेकर, वो बात भी करूंगा मैं आपके। तो बने रहिए अंत तक इस वीडियो के साथ, मेरे साथ, और 10 मिनट में आप कुछ अच्छा सीख के जाएंगे, ये मैं आपको गारंटी दे के जाता हूँ। ALZIMER डिजीज़ के बारे में अभी जानने से पहले कि ALZIMER डिजीज़ है क्या, तो ले चलता हूँ आपको ALZIMER डिजीज़ है क्या। देखिए, it is a neurological disorder which causes brain cells to degenerate and die. This leads to a loss of memory, problems with words in speaking or writing, personality. एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, यानी न्यूरॉन से रिलेटेड। हमारे ब्रेन के अंदर जो सेल्स होते हैं ना, जो स्मॉलेस्ट यूनिट होती है फंक्शनिंग की, जिसे हम सेल कहते हैं, वो खराब हो जाती है, उसकी जो फंक्शनिंग होती है वो खराब हो जाती है, जिसकी वजह से हमें काफ़ी प्रॉब्लम सहने पड़ते हैं। इस जैसे कि हमारी मेमोरी शार्प नहीं हो पाती, यानी कि हम कुछ याद नहीं रख पाते, हम, हम बोल नहीं पाते, लिख नहीं पाते सही ढंग से, कांप पाते हैं हमारे हाथ, मतलब ये मान लीजिए हम जज नहीं कर पाते कि यार ये चीज़ एक ऑब्जेक्ट हम हाथ में पकड़ रहे हैं तो जज नहीं कर पाते कि उसको टाइट पकड़ना है, स्लो पकड़ना, ऐसे करके हमारा मूड बिल्कुल अजीब सा होता है, कन्फ्यूजन के साइड हम होते हैं कि यार समझ में नहीं आया, बिल्कुल एक डाउटफुल सिचुएशन हो जाती है। तो ये है। उसके बाद क्या क्या है कि these symptoms are mild but they become more severe with time. ALZIMER is the most common cause of dementia among older men. पहले तो ऐसा लगता है कि दोस्तों कि ये आम ही बात है, पहले टाइम पे माइल्ड लगता है जैसे स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, लेकिन जैसे ब्रेन सेल डीजनरेट होने लगाते हैं, होता क्या है जो कॉर्टेक्स है, जैसे बाहर का इलाका है ना, तो यहाँ पे जो सेल होंगे, यहाँ जो सेल होंगे दोस्तों हमारे ब्रेन के, वो डीजनरेट होने लग जाएंगे। वो बताऊंगा मैं क्यों होता है। प्लेग एक फॉर्मेशन हो जाता है प्लेग का, एक के ऊपर एक मल्टी सेल्स बनने लग जाते हैं। अभी बताऊंगा आपको आगे। देखिए पहले ये समझ लेते हैं कि डिमेंशिया क्या होता है। डिमेंशिया क्या होता है? डिमेंशिया ALZIMER के बाद होता है और एक खासकर ओल्डर लोगों को, मतलब कि बूढ़े लोगों को होता है, जिसमें वो अपनी सोशल स्किल्स को भूल जाते हैं, यानी कि अब क्या, क्या देख रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, ये सब भी बिल्कुल उनको याद नहीं रहता, कहाँ सो रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बिल्कुल भी उनको याद नहीं रहता। काफ़ी बार आपने देखा होगा, एक तरीके से वो हर चीज़ डिस्टर्ब कर देता है उनकी, उनकी जो फिजिकल।
तो दोस्तों एक एमिलॉइड बेटा पेप्टाइड नाम का एक मॉलिक्यूल है जिसकी ग्रोथ से एक के बाद एक अपनी ग्रोथ बनाते जाता है, अपनी अपनी प्रजाति वहाँ पर विकसित करने जाता है कॉर्टेक्स पर, और जिसकी वजह से डिस्टर्ब हो जाता है हमारा जो ब्लड सप्लाई है ऊपर ब्रेन का, जो जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं ना, न्यूरॉन्स मतलब जो सेल्स होते हैं, आपको फोटो दिख रही होगी यहाँ पर, उनका जो नेटवर्क होता है उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, समझ रहे हैं। वो एक कट, वो नेटवर्क कट जाता है। जैसे दो सेल, जैसे हम किसी चीज़ को छूते हैं तो हम हाथ में छूते हैं, लेकिन हमारे दिमाग वापस हमारे यहाँ पे दर्द होता है, हमें लगता है वापस, तो दिमाग यहाँ हाथ से छूते हैं वो सेंड करता है। तो न्यूरॉन्स होते हैं दोस्तों जो हमारे ब्रेन के अंदर कम्युनिकेशन बैठाते हैं, उनके कम्युनिकेशन में डिस्टर्बेंस आ जाती है, जिसकी वजह से सिग्नल्स हमारे, हम छुएंगे गर्म चीज़ लेकिन हमें पता नहीं चलेगा कि हमने गर्म चीज़ छुई हुई है, समझ रहे हैं ना, वो चीज़ है। तो उसमें प्रॉब्लम कर देते हैं, डिस्कनेक्ट कर देते हैं। तो IIT GUWAHATI के रिसर्चर्स ने दोस्तों ये काम किया, बहुत ही अच्छा लाजवाब काम है कि उन्होंने एक धोखाधड़ी वाला फॉर्मूला यूज़ कर लिया। क्या होता है, इसका नाम ट्रोजोन क्यों रखा गया वो बता देता हूँ। ट्रोजोन ऐसे ग्रीक का शब्द है, वहाँ से लाया गया है कि जब किसी जगह पे हमला करना पड़ता था तो वो एक अपना घोड़ा बनाते थे, घोड़ा, और घोड़े के अंदर सैनिक रख दिया करते थे। तो जब उस रीजन में पहुँचते तो वो तो घोड़े जैसा लगता था, तो कोई भी अपने रीजन के अंदर ले आता था उन्हें। और वहाँ पर रात को सैनिक बाहर निकलते थे घोड़े से, ठीक है ना। रात को जो सैनिक उसके अंदर छुपे थे वो बाहर निकलते थे, और वो जो मेन एंट्री पॉइंट्स होते थे, जो किले के अंदर जो मेन एंट्री पॉइंट्स है उनको भी खोलकर जो बाहर सैनिक वेट कर रहे हो उनको अंदर बुला लिया करते थे, समझ रहे हैं। एक घोड़ा मैंने आपके को दिया, उस घोड़े के अंदर आपको तो लगा घोड़ा है, लेकिन मैंने उसके अंदर अपने सैनिक छुपाए हुए हैं, ठीक है, ये है कंसेप्ट। अब इसमें क्या है, जो ट्रोजोन नाम का पेप्टिटाइड एक मॉलिक्यूल हम भेजेंगे। अब एक तो मॉलिक्यूल जो एमाइलो बीटा मॉलिक्यूल जिसकी ग्रोथ की वजह से ये सब चीज़ प्रॉब्लम हो रही है, उसके जैसा ही दिखने वाला मॉलिक्यूल हम भेजने वाले हैं, और उस मॉलिक्यूल का काम क्या होगा, रिड्यूस करेगा। उसका काम तो अलग होगा लेकिन दिखेगा उसकी तरह ही, मतलब मैं दिखूंगा तो मेरे जैसा हमशक्ल तो होगा लेकिन काम मुझसे अलग होगा। जैसे मैं वो बीमारी फैला रहा हूँ अंदर ब्रेन के अंदर, लेकिन वो बीमारी नहीं फैलाएगा, वो उसको ठीक करने की कोशिश करेगा, वो पॉइजनस जो थिंग्स होंगी उसको कम करेगा। तो खास इसमें बात क्या आ जाती है कि ये डिजीज़ को, यानी कि जो ALZIMER डिजीज़ का है, उसको एक सर्टेन लेवल पे, यानी 10 साल तक को उसको रोक सकता है, एक जगह पर स्टेबल फॉर्म पे ला सकते हैं। नहीं तो आपके जो कॉर्टेक्स का जो ये है, कॉर्टेक्स वाला जो इलाका है, इसमें जो ब्रेन के जो सेल हमेशा डैमेज होते जा रहे हैं, यानी कि उखड़ते जा रहे हैं, उसको तो आप वापस नहीं बना सकते, लेकिन उसको रोक तो सकते हैं ना। तो वही चीज़ उन्होंने IIT GUWAHATI के प्रोफेसर्स रिसर्चर्स ने कर रखी है लोग दोस्तों, है ना। तो आगे बात करता हूँ, पहले क्या होता था, इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स का इस्तेमाल किया जाता था ताकि इसको रोक सके, ताकि जो डीजनरेशन है, जो कि हमारे ब्रेन सेल्स की डीजनरेशन है, उसको रोका जा सके। लेकिन अब एक नया तरीका बिल्कुल मज़ेदार इन्होंने किया है। तो यहाँ पे पहले भी डेवलपमेंट्स हुई, जैसे कि ये बताया गया है कि vaccine intervention could rescue memory impairments and prevent neurons from dying by reducing tau tangles. ये तो खैर आपको भी समझ में नहीं आएगा कि मेडिकल टर्म ज़्यादा है इसके अंदर।
तो अब आगे का रास्ता क्या है ये भी थोड़ा सा और बता देता हूँ कैसे होगा ये। वैसे इसमें बनाने में पाँच साल लगा, मैंने आपको बता दिया कि रिसर्च पाँच साल लगी, आज पाँच साल बाद ऐसा कुछ हम देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे पहले दो हज़ार नाइनटीन नाइन्टी एट से लेकर 2011 के बीच में हज़ार जैसी दवाइयाँ हैं ALZIMER डिजीज़ के, लेकिन वो फेल कर गई उनके डेवलपमेंट। लेकिन और आज हमने जो डेवलपमेंट किया है वो एक बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल डेवलपमेंट माना जा रहा है, क्योंकि जो पेशेंट्स हैं, नंबर ऑफ पेशेंट्स हैं, चाइना अमेरिका के बाद इंडिया में सबसे ज़्यादा ALZIMER के पेशेंट्स, जो बूढ़े लोगों को भूल जाते हैं ना, याददाश्त कमज़ोर हो जाती है उनकी, तो वो पेशेंट्स इंडिया में थर्ड नंबर पे आता है इंडिया उन पेशेंट्स के मामले पे। तो हमारे लिए एक वैसे भी एक तरीके से आप मान लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट था। तो यही एंड ऑफ द एनालिसिस है दोस्तों, और हम फोकस करते हैं ऐसी चीज़ों में अपने चैनल के अंदर कि आपको कुछ अच्छा सीखने को मिले। आ, तो this is all the end of the analysis. आप हमारे साथ ऐसे जुड़े रहें और इस परिवार को आगे बढ़ाएं। शेयर कर सकते हैं आप अपने फ्रेंड्स को अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, लाइक कर सकते हैं, और सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you and have a nice day ahead.